हेलो दोस्तों, मैं दिनेश आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज अपने GMM Pfaudler का जो प्राइस एक्शन है, चार्ट प्लस इसके टेक्निकल जो है, इसके फंडामेंटल है, उन दोनों की स्टडी करने वाले हैं। तो चलिए बिना देरी किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो स्टॉक है वो काफ़ी दिनों से मेरी वॉच लिस्ट में था, रेडार में था, तो आज क्यों ना आप लोगों के साथ शेयर कर दिया जाए। तो देखिए यहाँ यदि आप इसका चार्ट देखेंगे तो यहाँ मैं सबसे पहले तो इसके जो लेवल हैं वो सारे क्लियर कर देता हूं ताकि आपको आसानी से समझ में आए। ये देखिए नीट एंड क्लीन आपका चार्ट है। चार्ट के अंदर 50 EMA का इंडिकेटर लगा हुआ है और एक 200 EMA का इंडिकेटर लगा हुआ है। अब स्टॉक जो है वो आज के दिन 50 EMA के, क्योंकि 50 EMA का जो है वो पंद्रह तैंतालीस, पंद्रह सौ तैंतालीस का है वो लेवल, उसके ऊपर इसने क्लोजिंग दी है। एक वीक पहले भी, दो वीक पहले भी इसने क्लोजिंग दी थी, लेकिन इस वीक फिर से ये आया है, इसका मतलब इसके अंदर अपसाइड के चांसेज हैं। अब यहाँ पर मैं आप लोगों को इसका डेली चार्ट दिखाना चाहूँगा कि डेली चार्ट के अंदर क्या हो रहा है। तो देखिए डेली चार्ट के अंदर आप देखेंगे तो यहाँ स्टॉक ने दो दिन से एक तरह से न्यूट्रल, कोई भी मूव नहीं दिया है। तो इस तरह से यदि किसी भी स्टॉक के अंदर आपको देखने को मिले तो आप अलर्ट हो जाइए और आप एक काम कीजिए, सीधा जाइए, और क्योंकि ये न्यूट्रल कैंडल है, इससे पहले यहाँ और इससे पहले यहाँ, तो अपने क्या करते हैं, इससे जस्ट पहले वाली कैंडल जो है इस पर मैं क्या करूँगा, एक लाइन ड्रॉ करूँगा और साथ में ये देखिए अलार्म का बटन है, इसको मैं सेट कर दूंगा ताकि जब भी ये इस लेवल को हिट करेगा या क्रॉस करेगा तब आपके पास मैसेज आ जाएगा, ताकि आप अलर्ट हो जाएं कि किस स्टॉक के अंदर आपको अभी मूव आने के चांसेस हैं। इसके टच होने या ब्रेक होने के बाद इसके अंदर पाँच मिनट या पंद्रह मिनट की कैंडल देखिए, इसके नीचे क्लोज हो रही है या ऊपर क्लोज हो रही है, उसके बाद आप इसके अंदर एंट्री बनाकर बैठ सकते हैं। और ये बाद में अपसाइड जो है देखिए, क्योंकि ये स्टॉक देखिए काफ़ी डाउन में मिल रहा है, इसने हाई जो है लगभग ये 2300, ये जो लेवल है ये 2300 का है, तो मतलब 2300 का स्टॉक यदि आपको 1600 की रेंज में मिल रहा है, अभी क्या है ये 1556 पर है, तो 1550 पे मिल रहा है, तो आपको मुझे नहीं लगता इसके अंदर कुछ और सोचने की ज़रूरत है। आपको यदि 10 से 20% शॉर्ट टर्म में चाहिए तो इस पर आप जा सकते हैं। आप सिर्फ इतना काम कीजिए कि डेली चार्ट के अंदर मैंने आप लोगों को बताया ये जो लेवल है ये यदि ब्रेक होता है तो उसके बाद आप इसके अंदर एंट्री करके बैठ सकते हैं। अब यदि इसको मैं डेली चार्ट के अंदर आप लोगों को टूल की हेल्प से लेवल बताना चाहूँ तो देखिए यहाँ यदि आप फिबोनाची लेवल लगाएंगे, कौन से लेवल पर, ये जो बॉटम बनाया, इस बॉटम के बाद आपको पता है इसने गैप डाउन ओपनिंग दी, और गैप डाउन ओपनिंग के बाद ये गैप डाउन ओपनिंग क्यों हुई थी ये मुझे लगता है काफ़ी लोगों को पता है, लेकिन आपको अपडेट कर दूं कि प्रमोटर ने अपना स्टेक जो है वो सेल किया था, तो किसी ने सेल किया, किसी ने बाय कर लिया, तो उसने प्रमोटर ने अपना स्टेक सेल किया तो दूसरी कंपनी ने इसको बाय कर लिया, और बाइंग करने के बाद फिर से ये नीचे नहीं आया। और अभी यदि आज आप देखेंगे तो ये क्या है, 0.6 का जो लेवल है 1541 का, इसके ऊपर दो दिन से इसके ऊपर चल रहा है।
तो इसके अंदर यदि अब क्या है, ये पंद्रह सौ बयासी, पंद्रह सौ बयासी का जो लेवल है ये यदि ब्रेक होता है तो इसके अंदर आपको वापस से अपसाइड देखने को मिल सकती है। ठीक है, चलिए अब अपने इसके फंडामेंटल देख लेते हैं। तो फंडामेंटल यदि आप देखेंगे तो देखिए इसकी बुक वैल्यू 179 की है, आर ओ सी, आर ओ ई ये दोनों क्या है 20 के ऊपर है। और यदि आप इसके अंदर रिजर्व देखेंगे तो सात सौ पिचानवे करोड़ का रिजर्व है, डेट इस पर नौ सौ तिहत्तर। अब यदि मैं आपको इसके क्वार्टरली रिजल्ट पर नहीं चलकर अपन डायरेक्ट इस पर चलते हैं, ईयरली जो है, तो यहाँ देखिए 71, 64, 75, 214, 206 अभी लेटेस्ट में चल रहा है पिछले चार क्वार्टर का। और जून क्वार्टर के कंपैरिजन में आप देखेंगे तो देखिए 61 और 54 डाउन है। तो स्टॉक देखिए वन ईयर के अंदर एक साल पहले 1600 के लेवल पर था और अभी इसने 1500 से अपसाइड दिखानी स्टार्ट की है, साढ़े पंद्रह सौ के लेवल पर मिल रहा है। मतलब ये जो जिस सेक्टर में काम करता है, ये देखिए GMM Pfaudler has diversified its product portfolio to include mixing system, filtration and drying equipment, engineering heavy equipment जो है वो बनाता है और गुजरात की कंपनी है। मुझे नहीं लगता इसमें आपको कोई डाउट होगा। आप इस पर जो लेवल है उस पर फोकस कीजिए और इसके अंदर 10 से 20% आपको बहुत ही जल्दी देखने को मिलने वाले हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा। वीडियो यदि अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं इसी तरह के एक और एजुकेशनल वीडियो के साथ। वीडियो में यदि कोई डाउट हो तो आप कमेंट में कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।